हलो तो नमस्कार कैसे आप सा दोस्ते हैं पर सीटेट रिजल्ट को लेकर दोस्तों यहाँ पर एक अपडेट आई है न्यूज अटिन के ओफिसियल पेज पर जो दोस्तों यहाँ पर न्यूज में क्या कहा गया है रिजल्ट को लेकर दोस्तों आप लोगों को देखना बहुत जरूरी है अगर आपने परिक्षा दिया है तो दोस्तों वीडियो आपके लिए काफी helpful है तो दोस्तों आप नीचे चली पढ़ते हैं नीचे क्या लिखा हुआ है सीटेट के रिजल्ट का अमिदवार पिछले तीन दिनों से इंतजार कर रहे हैं लेकिन अब तक रिजल्ट जारी ना होने से उमिदवार निरास है यह लगातार सोसल मेडिया के माध्यम से अपनी नराजगी जाहिर कर रहे हैं लेकिन अब तक रिजल्ट जारी ना होने से उमिदवार निरास है और लगातार सोसल मेडिया के माध्यम से अपनी नराजगी जाहिर कर रहे हैं कैंडिडेट्स सिच्छा मंत्री और बोर्ड को टैक करते हुए लगातार ट्वीट कर रहे हैं और रिजल्ट जल जारी करने की मांग कर रहे हैं कई उमिदवार रिजल्ट में देरी को लेकर तंज भी कस रहे हैं एक यूजर ने लिखा कि अगर इतनी देरी में रिजल्ट जारी करना था तो आनलाइन परिच्छा क्यों कराई गई एक आनी यूजर ने लिखा कि पहले पंदाइ मिनट में रिजल्ट आया दे थे अब परिष्या ऑनलाइन हुई तो एक महीने में भी रिजल्ट नहीं आ पा रहे हैं ऐसे में आनलाइन एक्जाम का क्या मतलब है कई अन्य मुझार रखाना है कि पिछले दो तिन दिन वसे लगातार वेबसाइट और विजिट कर रह है उमिद्वर्ण मांग के है कि से बेसिक और रिजल्ट जारी करने की डेट और समय बता देने चाहिए दोस्ते हाँ पर बच्चों में काफी अक्रोस है इस परिक्षा को लेकर के दोस्ते हाँ लगातार आपड़ेट के लिए हमाई चले सब जुड़ सकते हैं आप देख रह